Welcome to the Biography Adda. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Indian model and actress Esha Kansara की Biography. तो आइए जानते हैं उनकी लाइफ और करियर से जुड़ी कुछ खास बातें। Esha Kansara एक इंडियन टेलीविजन और फिल्म एक्ट्रेस है। उन्हें टेलीविजन शो मुक्ति बंधन में देवकी शाह के मेन रोल के लिए जाना जाता है। इसके अलावा उन्होंने मेरी भाभी, my name is Lakhan और मैडम सर जैसे टीवी सीरियल्स में भी काम किया है। ऐशा गुजराती फिल्म इंडस्ट्री में भी काफ़ी एक्टिव हैं और दुनियादारी, मिजाज, मेनका के साथ मिडनाइट्स जैसी फिल्मों का हिस्सा रही हैं। बात करें उनकी पर्सनल लाइफ की तो Esha Kansara का जन्म 20 अगस्त उन्नीस सौ बानवे को अहमदाबाद, गुजरात में हुआ था। उन्होंने अपनी स्कूलिंग अमृत ज्योति स्कूल और हीरामणि स्कूल अहमदाबाद से पूरी की। बाद में उन्होंने मीठीबाई कॉलेज मुंबई से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की। ऐशा बचपन से ही एक्ट्रेस बनना चाहती थी। वह डांस और एक्टिंग की काफ़ी शौकीन थी। बचपन से उन्होंने क्लासिकल डांस और भरतनाट्यम की ट्रेनिंग लेना शुरू कर दिया था और उन्होंने सात साल तक क्लासिकल डांस में ट्रेनिंग ली है। साथ ही उन्होंने वॉगर मीडिया एकेडमी अहमदाबाद से अपना एक्टिंग कोर्स भी किया है। ऐशा ने पढ़ाई कंप्लीट होते ही मॉडलिंग इंडस्ट्री ज्वाइन कर ली और 2009 में उन्हें मिस गुजरात ब्यूटी पेजेंट में सेकंड रनर अप के रूप में चुन लिया गया और इसके बाद वह मुंबई शिफ्ट हो गई। ऐशा ऐशा को सबसे पहले 2010 में जी टीवी चैनल के dance reality show dance India dance पर देखा गया था, जिसमें वह एक पार्टिसिपेंट थी, लेकिन टॉप हंड्रेड डांसर्स के बाद वह कंपटीशन से आउट हो गई। 2011 में ऐशा को सीरियल मुक्ति बंधन में मेन रोल प्ले करने का मौका मिला और फिर इस शो के बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। और जैसे कि हमने आपको शुरुआत में बताया, उन्होंने कई शोज में काम किया है। फिल्मी करियर की बात करें तो उन्होंने गुजराती फिल्म इंडस्ट्री में फिल्म दुनियादारी के साथ अपना डेब्यू किया था और उसके बाद उन्होंने कई फिल्म्स में एक्टिंग करने का मौका मिला। साथ ही उन्होंने कुछ ब्रांड्स के एड फिल्म्स में भी काम किया है, जिनमें रिसेंट है एवर यूथ। दोस्तों, हम आपको बता दें कि जल्द ही Esha upcoming Star Plus serial Zindagi Mere Ghar Aana में दिखाई देंगी। इस सीरियल में वे अमृत मेहता के लीड रोल में नजर आने वाली हैं। तो गाइज, ये थी एक्ट्रेस Esha Kansara के करियर से जुड़ी कुछ खास बातें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अपने व्यूज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video.